दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं? आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के? तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे कॉइन्स और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशंट हो, ब्रिटिश इंडिया के कॉइन्स हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के कॉइन्स हो, एरर कॉइन्स हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, ब्रिटिश इंडिया के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें Coinbazzar App को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा 1986, 1986 के One Rupee के coin के बारे में। 1986 में 6 ग्राम वजन के कॉपर निकल के जो स्मॉल कॉइन आए थे उनमें एक रेयर वैरायटी के बारे में बात करूंगा और अपने कलेक्शन का भी वो रेयर सिक्का मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है और काफी ज्यादा वैल्यू आज की इस वीडियो से आपको मिलेगी, क्योंकि मेरे चैनल के माध्यम से आपको उन वैल्यूएबल सिक्कों के बारे में जानकारी मिलती है जो हो सकता है आपके पास भी हो। और अगर मेरी वीडियो के माध्यम से आपको वो जानकारी मिली है जिस मिंट का और डेट का सिक्का मैंने बताया है और वो आपके पास ही मिल जाता है, तो इसमें आप ही लोगों का फायदा होता है। इसलिए चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल को भी दबा दे ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आप जानते हैं 1986 के उस 6 ग्राम वजन के कॉपर निकल सिक्के में कौन सी रेयर वैरायटी है। आप जानते हैं 1986 के कॉपर निकल के 6 ग्राम वजन के सिक्के कौन सी मिंट के कलेक्टेबल है। और अगर आपके पास भी 1986 के काफी सारे 6 ग्राम वजन के स्मॉल कॉइन है तो आपको उसमें कौन सी मिंट का सिक्का तलाश करना है। इस तरह के डिजाइन के जो सिक्के हैं ये 1982 से लेकर 1991 तक बनाए गए थे। कॉपर निकल इनका मेटल है और इनका जो वेट है वो 6 ग्राम है। साइज की बात करें तो 26 mm और शेप सर्कुलर। कॉइन के ओवर साइड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अशोका पिलर है और लेफ्ट साइड में यहाँ पर भारत और राइट साइड में इंग्लिश में इंडिया लिखा है। अशोका पिलर के ठीक नीचे सत्यमेव जयते। कॉइन के रिवर्स साइड देखेंगे तो ऊपर रुपया, गेहूं की दो बालियां, नीचे डिनोमिनेशन 1, रुपी 1986 और नीचे मिंट मार्क। दोस्तों 1986 के ये सिक्के बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद के मिंट में ढाले गए थे। अब इनमें तीनों में से एक मिंट का सिक्का कलेक्टेबल है, वो कौन सा है? ये जो मेरे कलेक्शन में आप देख रहे हैं Hyderabad mint 1986, ईयर के नीचे स्टार मिंट मार्क होना चाहिए, तो ये सिक्का आपका हो जाता है Hyderabad mint का और ये रेयर की कैटेगरी में आता है।
ऐसे सिक्के मिलने काफी ज्यादा मुश्किल होते हैं। कलेक्टर्स ऐसे सिक्के कलेक्ट करना चाहते हैं जो कलेक्शन करते हैं सीरीज वाइज वन Rupee के कॉइन का, तो वो ऐसे वन Rupee के कॉइन का कलेक्शन करना चाहते हैं। पिछली वीडियो मैंने बनाई थी 1988 के नोएडा मिंट के सिक्के की, वो भी रेयर की कैटेगरी में आता है और ये, ये भी दुर्लभ सिक्का है, इतनी आसानी से 1986 का Hyderabad mint का सिक्का नहीं मिलता है। तो आपके पास भी अगर 1986 की काफी सारे सिक्के हैं तो उनमें Hyderabad mint का आप तलाश कीजिए। अब हम बात करते हैं कीमत की। तो 1986 के बॉम्बे और कलकत्ता मिंट के सिक्के जो है वो कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। कीमत उनकी 5, 10, 15 रुपए इस तरह से हो सकती है, डिपेंड करता है कंडीशन कैसी है। लेकिन अगर आपके पास ये Hyderabad mint का सिक्का है जो मेरे पास है ये, तो ये आपको दे सकता है 100 रुपए से लेकर और लगभग 500 रुपए तक। 500 रुपए यूएनसी कंडीशन, अगर आपका ये सिक्का यूएनसी कंडीशन में है 1986 Hyderabad mint, तो लगभग 500 रुपए की कीमत आपको ये दे सकता है। लेकिन अगर ये कॉइन आपका एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन तक में भी है तब भी आपको 250 से 300 रुपए तक दिलवा सकता है, क्योंकि ये रेयर की कैटेगरी में आता है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपके जो कॉइन है ऐसा 6 ग्राम वजन का ये कॉपर निकल का, उसमें ईयर के नीचे आपको स्टार मिंट मार्क देखना है। तो स्टार मिंट मार्क होता है तो वो सिक्का आप कलेक्ट कीजिए, उसको अपने कलेक्शन में होल्ड करके रखें, डेफिनेटली इसकी वैल्यू आगे जाकर बढ़ेगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना क्या आपके कलेक्शन में भी 1986 का कॉपर निकल का ये वन Rupee का कॉइन है या नहीं है, मैं जानना चाहता हूं।